उनका नाम था श्रीमती बैकाली सरकार कुरोना की इस महामारी के दौर में वो दिल्ली के लोगों की सेवा करते करते उन्हें खुद करोना हो गया और उनका चार मई को दिहानत हो गया रोहिनी में रहती थी बैकाली जी और MCD के स्कूल में कॉंट्रक्च्वल टीचर थी उनकी ड्यूटी लगी थी जो गरीबों के लिए दिली सरकार खाना बाट रही है हंगर रिलीफ सेंटर चला रही है ऐसे ही एक हंगर रिलीफ सेंटर में उनकी ड्यूटी लगी थी पका हुवा खाना बाटने के लिए गरीबों को और उनकी जूटी दस तारीक को लगी अठारा अपरेल को लगी तीनो दिन उनने जूटी की उसके बाद उनकी जूटी पच्चिस अपरेल को लगे 25 अपरेल को वो जूटी पे नहीं आए पता चला बिमार है उन्हें डॉक्टर अम्बीडकर हॉस्पेटल रोहिनी में भर्ती कराया गया उसके बाद उन्हें राम्मनोर लोहिया अस्पताल में भर्ती कराया गया जहाँ पे चार मई 2020 को उनका देहान्त हो गया खाना बाड़ते वक्त उन्हें भी करोना हो गया और करोना की विज़े से उनका देहान्त हो गया भगवान उनकी आत्मा को शांती दे उनके परिवार को ये दुख छेलने की शक्ती दे हम सब दिल्ली के लोग सब देश के लोग अपने ऐसे कोरोना वारियर्ज पर हम लोगों को गर्व है जो अपनी जान जोखिंग में डालके समाज की सेवा कर रहे हैं इनके परिवार को बैकाली जी के परिवार को दिल्ली सरकार की ओर से एक करोड रुपए की सम्मान राशी दी जाएगी उनकी जान की कोई कीमत नहीं है अपने घर का कोई चला जाता है उसके जान की कोई कीमत नहीं होती है लेकिन फिर भी उनके जाने के बाद उनके परिवार की मदद के लिए दिल्ली सरकार उनके परिवार को एक करोड रुपे की संभान राशी देगी दिल्ली में कई सारे construction पे काम करने वाले मजदूर हैं गरीब लोग हैं और कोरोना की सबसे बड़ी मार गरीबों को पड़ रही है पिछले महीने हमने construction workers की मदद करने के लिए सब के bank account में 55,000 रुपे डलवाये थे इस महीने फिर से उनकी मदद करने के लिए हम लोग उनके account में 55,000 रुपे और डलवा रहे हैं कुछ के account में डल चुके हैं दुबारा और जो बच गए उनके account में और डलवा रहे हैं ये वाला तीसरा lockdown सत्रा मई तक है सत्रा मई के बाद क्या करना चाहिए इसके उपर कल प्रधान मंत्री जी ने देश के सभी मुख्य मंत्रियों के साथ चर्चा की थी और प्रधान मंत्री जी ने चर्चा के बाद कहा कि कौन सा राज्य क्या चाहता है आप कितनी ढिलाई चाहते हैं लॉक्डाउन में क्या क्या चीजें शिरू करना चाहते हैं प्रधान मंत्री जी ने कहा कि आप 15 तारिख तक अपने अपने सुझाव भेज दीजिए और उन सुझावों के उपर केंदर सरकार फिर निरने लेगी कि 17 तारिख के बाद क्या किया जाए मैं अपने दिल्ली के लोगों से आज सुझाव मांगना चाहता हूँ आपको क्या लगता है 17 मई के बाद जाहिर सी बात है कि अभी कोरोना काफी फैला हुआ है लॉक्डाउन पूरी तरह से तो खत्म नहीं किया जा सकता क्या लॉक्डाउन में धिलाई दी जानी चाहिए अगर धिलाई दी जानी चाहिए तो कितनी धिलाई दी जानी चाहिए किस-किस खित्र में धिलाई दी जानी चाहिए क्या बसें चालू होनी चाहिए क्या मेट्रो चालू होनी चाहिए क्या आटो चालू होनी चाहिए, टैक्सी चालू होनी चाहिए, क्या स्कूल खुलने चाहिए, मार्केट खुलने चाहिए, इंडस्ट्रिल एरियाज खुलने चाहिए, क्या-क्या चीजे खुलने चाहिए, क्या-क्या चीजे नहीं खुलने चाहिए जाहिर सी बात है कि सोशल डिस्टेंसिंग कडाई से मेंटेन की जाएगी सब के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा हमें अपने आपको एक तरफ करोना से बचाना है अपनी सेहत को करोना से बचाना है उसे तरफ अर्थविवस्था की भी सेहत बनाके रखनी है क्योंकि अभी फिलहाल लॉक्डाउन के वज़े से बहुत सारे लोगों को काफी तकलीफ हो रही है तो मुझे कल शाम को पांच बजे तक अगर आप लोग अपने अपने सुझाव भेज दें मैं जनता के सुझाव भी ले रहा हूँ एक्सपर्ट से भी बात करूँगा डॉक्टर से भी बात करूँगा और जितने सुझाव आएंगे अच्छे सुझाव यह मैं क्लियर कर दूँ यह कोई वोटिंग नहीं है कि इस सुझाव को इतने वोट मिले यह कोई उस तरह की कोई वोटिंग नहीं है आइडिया चाहिए है आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है कितनी धिलाई दी जानी चाहिए धिलाई दी जानी चाहिए कि नी धिलाई दी जानी चाहिए जो जो अच्छे सुझाव लगेंगे उन सब सुझावों को लेके एक्सपर्ट से बात करके डॉक्टर से बात करके सभी लोगों से बात्चेत करके हम दिल्ली वालों की तरफ से परसों फिर एक प्रस्ताव बना लेंगे और परसों हम अपना प्रस्ताव केंदर सरकार को भेज बीजहतेंगे। आप अपने सुझाव मुझे पिंद जरीयों के इन जरीये भेच सकते हैं एक तो है फोन dł headed आप फोन करके इस पर अपनी अपने सुझाव रेकॉर्ड कर सकते हैं 1031 नंबर रें Jagal 2231 इस पर फोन करेंगे, आप अपनी आवाज record कर सकते हैं, आपके सुझाव record हो जाएंगे, आप मुझे WhatsApp के जरीए अपने सुझाव भीज सकते हैं, WhatsApp का Number नोट कर लिजी ज़िए, 888 00 00 00 7 00 mad 00 00 डबल एट, डबल जीरो, डबल जीरो, डबल सेवन, डबल टू. इस नंबर पर आप मुझे वाट्सअप भी कर सकते हैं, आप मुझे इमेल भी कर सकते हैं, इमेल एड्रेस है, डेलीCM.Suggestions at gmail.com, डेलीCM, डेलीCM.Suggestions at gmail.com, आपके सुझावों का मुझे इंतजार रहेगा, आप अपने अच्छे-च्छे सुझाव भीजी, आपको क्या लगता है, इसके उपर, और आप सब के सुझावों के आधार पे, और सब भी एक्सपर्ट से बातचीत करने क याद में परसों तक अपना दिल्ली वालों का प्रस्ताव बनाके केंदर सरकार को हम भेज देंगे, केंदर सरकार उसके बाद तै करेगी, कि 17 तारीक के बाद lockdown रहेगा, नहीं रहेगा, कितना रहेगा, किस-किस च्छेत्र में रहेगा, बहुत-बहुत शुक्रे.